My friends, it's a joy to see you today. मेरे मित्रो आज आपको देखना आनन्द की बात है. Yes, God is here to perform mighty miracles and wonders even today. हाँ, आज भी अद्बुद्चिन और चम्दकारों को करने के लिए परमेश्वर आज तयार है. Look forward to it right now, my friends. मेरे मित्रो आज अभी उसके पेखशकर है. He has come to give us His word to tell us what He is going to do in our life. वो आज हमें अपना बचन देने जा रहे हैं, ताकि वो हमें बताएं कि वो हमारे जीवन में क्या कुछ करने वाले हैं. According to Psalm 9.9, बजन सहिता नौ बचन नौ के अनुसार, बाइबल यह बताती है, यहवापी से वों के लिए एक उँचा गड़ है, और वो संकट के समय के लिए भी उँचा गड़ है. जब भी वो आपको चाहिए, आप उसकी उपस्थिती में जाए, वो आपके लिए बड़ा द्रिडगण होगा, जब आपको ढ़ापी रहेगा और आपकी रक्षा करेगा, आप इस संसार की चिंताओं और सवस्याओं को भूल जाएंगे, मैं जानता हूं मेरे मित्र, आज आप बहुत ही दुख में हैं, दर्द में हैं, और बहुत ही ज़्यादा पीड़ा में भी, आप बहुत ज़्यादा प्रतारा सह रहे हैं, और बहुत ज़्यादा सताओं, और यहां तक चोड पहुँचाने वाली शफ बार बार आपके पास आते हैं, और आप कह रहे हैं कि प्रबजी अब मैंसे कदापी भी नहीं सह सकता, यहां तक कि मैं जानता हूँ कि जीवन भी आपके खिलाब में बहुत से समस्याओं को उत्पन कर रहा है मैं जानता हूँ अपने बच्चों को बार बार तकलीप और पीड़ा और रोग में देखना बहुत कथिन है और आप पुरी तरह से सहा हैं आप उनकी सहता नहीं कर पा रहे हैं और हो सकता है बारं बार आप अलग-अलग समस्याओं से होकर गुजर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि प्रभजी यह तो मेरी सहन सीमा के अंत की परकाष्ठा है ऐसे ही हमारी एक बहन जो है वो अपनी सास से इतनी जादा परिशानी को झेल रही थी और वो उन शब्दों को सहन नहीं कर सकी और प्रती भोर को वो यह कहती थी उटकर के की मेरा आनन इसके कारण से पूरी तरह चूस लिया गया है मुझे लगता है मानो मैं अपने जीवन मैं नरक से गुजर रही हूं अब मैं इसे बिलकुल नहीं सह सकती और एक दिन जब वो यूट्यूब देख रही थी तो उसने जीजस का कारिकरम यूट्यूब पर देखा और उसे बड़ी शांती का नभाव कुआ और बार बार जब भी वो परिशान होती वो यूट्यूब पर आ करके हमारे वीडियोस देखा करती थी वो हमारे जीजस काल्स के प्रेयर लाइन में फोन करती और एक प्रारतना योद्धा के साथ प्रारतना करती या फिर वो प्रारतना भावन के एक सभा में आती और इतनी जय्दा शांती उसको महईसुस हुआ Bible कहती है कि परमेश्वर की शांती ऐसी है जो सारी समझ से परे है आप नहीं समझ सकते परमेश्वर कितनी जादा शांती देते हैं और उस शांती न उसे भर दिया और हाँ मेरे मित्र उसका जीवन पूरी दरह से बदल गया and one of the prayer tower meeting God filled her with the anointing of the Holy Spirit और प्रार्तन भावन की एक सभा में परमेश्वर नसे पहत्रात पर क्या भी शेक से भरतिया and she became trained in the prayer tower and she started praying for people और प्रार्तन भावन में उसको प्रसिक्षित किया गया और वो दूसरों के लिए प्रार्तना करना लगी God used her mightily there परवेश्व ने उसे सामर्थी रूप से काम मिलाया और उसके द्वारा बहुत से जीवनों को परिवर्तित कर दिया और लोग भागते भी उसके पास आया करते थे और जब भी उसे समय मिलता वो प्रभु की सेवह करती थी और परवेश्व ने उसे एक सामर्ती पात्र के रूप में बढ़ाया और आज वो हमारे लिए भी बिलकुल वही करने को तयार है वो हमें आदर देने को तयार है उसके पास आए और आप प्ले लिए उसे द्रिडगण बनाए आई हम प्रारत न करें प्रभु येश्यू महरबानी से में बल दे प्रभु हमारे लिए और कोई दूसरा नहीं है आपके बच्चों के समस्याओं को देखें जिनका सामनाव कर रहे हैं जो शब्द और सुनते प्रभु आप उसे देखें उनके हिर्दे को च्छेदता है अभी उनके हिर्दय को प्रभू प्रेम से भर दे उनके हिर्दय को अपने शांती की उबस्तिति से भर दे आप उन्हें स्वर्क की शांती दे प्रभू वे प्रते दिन इस शांती का नभाव करे और वो इस संसार में मजबूत हो जाए ताकि कुछ भी उन्हें छूने न पाए आपके दहने हाथ के द्वारा उठाए जा उसका सामर्थ के साथ सामला करें जिन्होंने आपकी ओर देखा है पर वो आप इनके आदर करें और आप उनके लिए द्रिडगर बन जाए और उनके जीवन में उन्हें उठाएं आपके जीवन भर वो आपके लिए एक शनरसान होगा और मेश्वर आपको आशिश्टे अजया उनके लिए एक शनरसान होगा